बिहार में एक बार फिर poster राजनीति शुरू हो गई है। Modi sarkar के सात साल पूरे होने पर राजद कार्यकर्ताओं के द्वारा राजद प्रदेश कार्यालय के बाहर एक poster लगाया गया है। इस poster में सरकार के सात साल के कार्यकाल में देश की जनता के सामने क्या-क्या समस्या आई, ये बताया गया है। poster में RJD ने सरकार की सात परेशानियों का जिक्र किया। इसमें बेरोजगारी, महंगाई से लेकर कोरोना काल में हुई परेशानियां शामिल हैं। poster में पार्टी ने लिखा, मोदी तेरे सात साल में जनता हुई बेहाल। पार्टी ने केंद्र सरकार की जीएसटी, नोटबंदी पर भी निशाना साधा है। इसके अलावा काला धन वापस लाने, बेरोजगारी दूर करने को लेकर भी हमला किया है। वहीं देश की जनता को बैंकों से लेकर शमशान तक लाइन में लगना पड़ गया। राजद ने आरोप लगाया कि Modi sarkar के कार्यकाल में भारत एशिया का सबसे गरीब देश बन गया है। वहीं RJD के नेता अनिल साहनी ने वर्तमान सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी की सरकार आने के बाद उन्होंने पूरे देश की जनता को लाइन में खड़ा कर दिया, चाहे वो किसी भी योजना से जुड़े काम हो। बीजेपी सरकार में सरसों का तेल, एलपीजी, पेट्रोल और डीजल सभी की कीमतें बढ़ा दी हैं, जिससे लोग काफी परेशान हैं।
देखिए, जो बीजेपी मनावे और बिहार के जनता जो है सो और देश की जनता आज इस सात साल को तंग और बदहाली का राज समझ रही है, क्योंकि जो अच्छे दिन के बात करते थे, आज देश की जनता मांग करने लगी है कि मुझे वही बुरा दिन लौटा दो जहां पैंसठ रुपये पेट्रोल मिल रहा था और अड़तालीस रुपये डीजल मिल रहा था और पंचानवे रुपये करुआ तेल मिल रहा था। आज जो है सो जिस प्रकार से इस सात साल के शासनकाल में जो नरेंद्र मोदी जी देश को बर्बाद किए हैं और लोगों को, उनको बहुत शौक है, एक शौक बहुत अच्छा शौक है उनका कि देश की जनता को लाइन में लगवाना, और उन्होंने नोटबंदी कर कर देश के जनता को लाइन में लगवाए। जियो लाकर जो उनका दोस्त जो है जियो लाया, जियो का सिम कार्ड, उसमें लाइन लगवाए। जो है सो जन धन के लिए पंद्रह पंद्रह लाख रुपया आने वाला था, उसके लिए जो है सो पासबुक खोलने के लिए जो है सो लोगों को लाइन में लगाएं। अभी कोरोना काल में देखिए किस प्रकार से लोगों को हॉस्पिटल से लेकर और गैस, गैस ऑक्सीजन गैस के लिए, दवाई के लिए लाइन में लगाएं। और तो और इतना इनका जो है सो कार कार्यकाल खराब रहा कि लोगों को श्मशान में, शमशान में भी लाइन लगाने का जरूरत पड़ गया। आज जो है सो देश कहाँ जा रहा है, आज देश की जनता कह रही है मुझे वही वही वो हमारा बुरा दिन लौटा दो, अपना अच्छा दिन भाजपा अपने पास रखो।
केंद्र की नरेंद्र Modi sarkar अपने सात साल पूरे कर चुकी है। ऐसे में जहां भाजपा की बिहार प्रदेश इकाई ने कई कार्यक्रम कराने की घोषणा की है, वहीं दूसरी तरफ राजद ने Modi sarkar के सात साल पूरे होने पर poster वार किया है। राजद ने Modi sarkar पर बड़ा हमला किया है। RJD ने जनता को सरकार द्वारा किए गए वादों की याद दिलाई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।